Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Pennar industries की ओर से सितंबर क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, जो कि कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज फाइनेंशियल रिजल्ट स्क्रीन पे एक साथ आपको शो कर रहा है। एक्चुअली गाइस, ये पीडीएफ में लैंडस्केप मोड में फाइनेंशियल रिजल्ट्स और अगर मैं इसको स्क्रीनशॉट लेके वीडियो बनाता हूँ गाइस तो नंबर क्लियर शो नहीं करेंगे, इसलिए मैं डायरेक्टली पीडीएफ से वीडियो बना रहा हूँ। अगर हम यहाँ पे पहले देखिए कंसोलिडेटेड कवर करेंगे लैक्स में नंबर से। इनकम है 820 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 760.86 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 849 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज किया, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 790 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 731 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 828 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर में अगर देखिएगा तो एक्सपेंसेस इंक्रीज किया, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस डिक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर देखा जाए तो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 29.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 29.4 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 21.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में माइनर सा ग्रोथ है क्योंकि एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ है जिसके कारण यहाँ पे, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस प्रॉफिट बहुत ही अच्छी ग्रोथ हुआ है क्योंकि एक्सपेंसेस बहुत ही कम हुआ था। नेट प्रॉफिट है 22.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 21.8 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 16 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। ग्रोथ हुआ क्योंकि टैक्सेस बहुत कम पे करना पड़ा 7.3 करोड़ का, जिसके कारण quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस है 1.67 रुपीज़ का, क्वार्टर ऑन क्वार्टर ईयर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में भी इंक्रीज किया है। तो गाइस, कंपनी का सिर्फ ईयर ऑन ईयर के इनकम में गिरावट है, लेकिन प्रॉफिट बहुत अच्छी ग्रोथ हुआ है एक्सपेंसेस कम होने के कारण। वहीं अगर हम स्टैंड अलोन कवर करें तो इनकम में 640 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 592 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 654 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में भी डाउन देखने को मिला है। एक्सपेंसेस हुआ है 622.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 575 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 639.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर की एक्सपेंसेस देखेंगे तो डिक्रीज किया है। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, अगर हम देखेंगे तो 17.5 करोड़ का, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर माइनर से ग्रोथ है, ईयर ऑन ईयर में बहुत अच्छी ग्रोथ हुआ है। नेट प्रॉफिट 13 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 12.8 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 10 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस 0.97 रुपीज का, quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस, कंपनी का सिर्फ अगर देखा जाए तो इनकम ईयर ऑन ईयर में गिरावट है, अदरवाइज कंपनी बहुत ही अच्छे रिजल्ट पेश किया है। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.